सुप्रभात बच्चों, आज हम अपनी कक्षा में पत्र के बारे में पढ़ेंगे, जो कि पृष्ठ संख्या 112 पे दिया हुआ है आपकी किताब के। यह पत्र पाठ 12 के अंतिम में दिया हुआ है। ठीक है, तो बच्चों पत्र जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है औपचारिक पत्र और एक होता है अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र यानी फॉर्मल लेटर्स, जो कि हम अपने प्राचार्य को, प्रिंसिपल को यानी एडिटर्स को, संपादक को इस तरीके से लिखते हैं। ठीक है, उसी प्रकार दूसरा होता है अनौपचारिक पत्र। ठीक है, जो हम अपने रिश्तेदारों को, अपने भाई बहन, माता पिता, अपने मित्रों को, इन सबको लिखते हैं। ठीक है, तो बच्चों जो पत्र होता है वह पहले तो बहुत ज़्यादा लिखे जाते थे। आए दिन हम अपने इवन बर्थडे पार्टीज़ पे भी अपने मित्रों को इनवाइट करना होता था या अपने माता पिता को या अपने रिश्तेदारों को लिखना होता था, तब हम इस तरीके के पत्र लिखा करते थे। आजकल तो इन सब का डिजिटल चीज़ों ने स्थान ले लिया है, जैसे कि अब हम व्हाट्सएप पे इनवाइट करते हैं लोगों को, ठीक है, ईमेल्स के थ्रू हम इनवाइट करते हैं लोगों को, बट फिर भी हमें पता होना चाहिए कि पत्र क्या होते हैं और कैसे लिखे जाते हैं। तो देखिए उसी प्रकार ये एक पत्र जो है आपको दिया हुआ है, बच्चों के पत्र इसकी हेडिंग है। ठीक है, तो ये जो लिखा है ये क्या होता है बच्चों, पता यानी कि एड्रेस। हम जिसको लिख रहे हैं पत्र, उसका यह पता होता है। ठीक है, तो जैसे लिख दिया है कैलाश कॉलोनी, डेट लिख दी है यानी दिनांक। ठीक है, आप पूरा भी लिख सकते हैं, किसी का हाउस नंबर है, कॉलोनी है, पास का कोई एरिया है, लैंडमार्क है, वो भी आप सब लिख सकते हैं। ठीक है, फिर ये जो है प्यारी मौसी, इसको कहते हैं हम संबोधन। ठीक है, तो संबोधन के लिए हम अपनी किसी भी अपने साथ की उम्र वाले या किसी को भी लिख रहे हैं तो प्रिय, ठीक है, प्यारी, इस तरीके से लिख सकते हैं। हम बड़ों को लिखते हैं तो हम लिखते हैं पूज्य, आदरणीय। ठीक है, मौसी के लिए प्यार भरा शब्द है, इसीलिए हम किसी दादाजी को लिख रहे हैं, दादी को लिख रहे हैं, इसीलिए हम आदरणीय का भी उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, फिर कैसे लिखा है देखिए, नमस्ते मौसी, आपकी याद आती है। आप कुछ भी अपने मन से लिख सकते हैं इसमें। ठीक है, जब आप नहीं होती तो मुझे रोना आता है, मौसी ज़रूर रक्षाबंधन पर आना। ये एक छोटा बच्चा या बच्ची जो है वो लिख रही है, वो अपनी भाषा में उसको व्यक्त कर रही है। मौसी भाई और बहन कैसी हैं और आप कैसी हो, हम यहाँ ठीक हैं लेकिन छोटे भाई को बुखार आ गया था, अब वह भी ठीक है। मौसी हमारे घर कब आओगी, मौसी ज़रूर आना, हमारे घर हम पार्टी बनाएंगे। ममता और रोहित पढ़ने जाते हैं तो उनसे कहना वो दोनों ध्यान से पढ़ें। राहुल तो रोता है, कहता है कि मुझे मम्मी के पास जाना है।
हर किसी, हम किसी दिन आएंगे। मौसी मैं पत्र बंद करती हूँ, छोटे भाई बहन को प्यार देना, आपकी बेटी राधा। ठीक है, इस तरीके से आप भी अपनी मौसी को, मामी को, मामा को, बुआ को, किसी को भी इस तरीके से पत्र लिख सकते हैं, अपने माता पिता को या अपने भाई बहन को। आप जैसा भी सोच रहे हैं अपना कुछ बता सकते हैं। ठीक है, आप अपनी बर्थडे पार्टी में बुलाने के लिए भी लिख सकते हैं पत्र। तो ये एक नमूना था एक पत्र का। ठीक है, उसी प्रकार से देखिए ये दूसरा पत्र है, जो कि यहाँ पे देखिए इनने अपना पता लिख दिया है, एड्रेस जिसको लिख रहे हैं, ये बुआ जी को लिख रहे हैं, दिनांक लिख दी है। तो देखिए बुआ जी के लिए आदरणीय ने यहाँ पे यूज़ किया है। आदरणीय बुआ जी नमस्ते, आशा है आप सब ठीक होंगे। इसी तरीके से हम लिखते हैं, आशा है आप सब ठीक होंगे, हम भी यहाँ सब सकुशल हैं। ठीक है, मेरी यहाँ परीक्षा होने वाली है, इस बार माँ ने कहा है कि गर्मी की छुट्टियों में हम सब आपके पास आ रहे हैं, मुझे आपकी बहुत याद आती है। मुनिया दादी और राजू भैया कैसे हैं, हम सब छुट्टियों में खूब खेलेंगे, गांव में आम भी ढेर सारे खाएंगे। मैं आप सबके लिए यहाँ से क्या लाऊं बुआ जी, जब मैं आऊँगी तो आप मेरे खाने के लिए मालपुआ की तैयारी करके रखना। बाकी बातें मिलने पर करेंगे, आपकी बेटी महिमा। जो पत्र लिख रहा है वह अपना नाम लिखता है अंत में। ठीक है बच्चों, तो इसी तरीके से आप इन पत्रों को अच्छे तरीके से पढ़िए, समझिए और लिखने का अभ्यास करिए।